So hello guys, welcome back to Traidev. यार आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आज हम बनाएंगे React app with help of Chakra UI। मतलब इसमें बूटस्ट्रैप यूज़ नहीं करेंगे, हम चक्रा यूआई यूज़ करेंगे, जो कि बहुत ही ट्रेंडिंग लाइब्रेरी है React JS की, जिसके थ्रू आप बहुत ही ईजीली कोई भी यूआई क्रिएट कर सकते हो, जितना ऑसम यूआई आप देख सकते हो। एंड इवन दो आप बहुत ही बेसिक कोड लिख के, मतलब केवल लाइब्रेरी के फंक्शंस को कॉल करके ना, आप ईजीली Dark Mode इनेबल कर सकते हो, डिसेबल कर सकते हो एंड बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। सो गाइस, सबसे पहले इस ऐप का लुक लेते हैं एंड फिर देखते हैं हम इसमें कौन-कौन से पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। सो, जैसे कि आप देख सकते हो, फर्स्ट इसमें हम देखिए सबसे पहला जो ऑसम फीचर है Dark Mode and light mode हम इनेबल करने वाले हैं, वो भी बिना ज़्यादा कोडिंग किए। एंड यहाँ पे देख सकते हैं आप React todo app, ये हमने एक ग्रेडियंट बनाया है and no to dos yet, कोई यहाँ पे टू डूज नहीं है तो हमने टोस्ट दिया है यहाँ पे। So let's add some to do, like, uh, एक टास्क हम बनाते हैं मॉर्निंग एक्सरसाइज 5 AM। Okay, ये हमने टास्क ऐड कर दिया। ओके, तो आप देख सकते हैं कितना ऑसम टास्क यहाँ पे ऐड हो चुका है। एंड, uh, एक्सरसाइज किया करो गाइस, ज़रूरी है। एंड इसको आप डिलीट भी कर सकते हो। चलिए एक ब्लैंक टास्क ऐड करके देखते हैं हमें क्या होता है। ओके, आप देख सकते हैं नो कंटेंट, कितना शानदार हमारे पास एक टोस्ट मैसेज आया है पॉपअप की तरह। मतलब यहाँ पे कोई भी हम जावास्क्रिप्ट का कोर फंक्शनैलिटी अलर्ट वगैरह यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम सारी चीज़ें बिल्कुल updated and up to the mark जो हम यूज़ कर सकते हैं अपने लाइव प्रोजेक्ट के अंदर वो यूज़ करने वाले हैं। ओके, एंड सबसे बड़ी बात गाइस, इस एप्लीकेशन को हम सेव करेंगे अपने लोकल सिस्टम में। लोकल सिस्टम में मीन्स कि इसका जो भी डेटा होगा वो हम अपने एप्लीकेशन में सेव करेंगे, जिससे अगर हम इस एप्लीकेशन को सिस्टम आउट हो जाता है या बंद कर देते हैं, देन अगर दोबारा स्टार्ट करते हैं तब भी ये एप्लीकेशन चल रही होगी। ओके, एंड सबसे टॉप मोस्ट हम इसमें हुक्स का यूज़ करने वाले हैं, useState, useEffect. So guys please video के साथ बने रहिए, एट द लास्ट हम काफ़ी चीज़ें React की कवर कर चुके होंगे। Okay, so let's start the video creating that to do application. So first हमें क्या करना होगा, ऑफकोर्स अपना एक ऐप क्रिएट करना होगा। तो गाइस सबको अंडरस्टैंडिंग होगी what is N P X and create React app command. Okay, and अगर नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है कंप्लीट सीरीज़ का, जाके देख लो। तो हम इसका नाम रख देते हैं टू डू React या to do app, right. So let's create. So आप देख सकते हो हमारा ऐप क्रिएट होना स्टार्ट हो चुका है। एंड गाइज एन पी एम आपके लैपटॉप में इंस्टॉल होना चाहिए, तभी ये कमांड रन होगी, वरना रन नहीं होगी। ठीक है, so let's wait for it.
एंड मीन वाइल ना हम स्टडी कर सकते हैं what is Chakra UI. Okay, so आप देख सकते हो Chakra accessible React apps with speed, less code and more speed, जो कि सबसे मेन हमारा यूज़ केस है इसमें। अगर हमें ये कार्ड क्रिएट करना है तो आप देख सकते हो basic code, very basic centre box, direct आप इनको यूज़ कर सकते हो एंड कोई भी एलिमेंट क्रिएट कर सकते हो। एंड हम इस पूरी वीडियो में बहुत सारे इसके एलिमेंट देखने वाले हैं with the help of Chakra UI. Okay, so I think हमारा ऐप क्रिएट होने वाला है बस। इनके आप लेआउट भी उठा सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन आपको अगर अच्छी लग रही है तो आप ले सकते हो डायरेक्ट, इसका कोड भी आपको मिल जाएगा, है ना। सो गेट स्टार्टेड। सो हमें ये कमांड चलानी है अपने ऐप के अंदर चक्रा यूआई इंस्टॉल करने के लिए। यान अगर आप यूज़ करते हो, पी एन पी एम यूज़ करते हो, बट हम यहाँ पे एन पी एम से यूज़ करेंगे। ओके, सो हमारा ऐप क्रिएट हो चुका है, तो हम जाएंगे C D todo app. Okay, clear कर देंगे इसको। एंड चलिए काम करते हैं अपने कोड में, ओपन भी कर लेते हैं इसको। Open folder, projects, todo app. Okay, तो हमारा ऐप क्रिएट हो चुका है। अब हम जाएंगे टर्मिनल के ऊपर, N P M start. Okay okay, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्रेश ऐप आ गया एंड पहले हमारा ऐप डायरेक्ट था। Okay, so let's start now. So एक टर्मिनल और सेपरेट ले लेते हैं हम, जिससे हम अपने पैकेजेस को इंस्टॉल कर सकें। तो सबसे पहले हम इंस्टॉल करेंगे N P M I Chakra U I React emotion React emotion styled former motion. Okay, complete हम पैकेज इंस्टॉल कर सकते हैं। आप चाहो तो इसमें इमोशन एंड फार्मर मोशन को हटा सकते हो, बिकॉज हम कुछ एनिमेशन भी ऐड करेंगे। ओके, सो ओके, इंस्टॉल हो रहा है एंड इंस्टॉल होके गाइस ये जाएगा पैकेज डॉट जेसन के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हो। वेब वाइटल है, react स्क्रिप्ट है, react डॉम है डिपेंडेंसीज के अंदर। ओके, सो अभी यहाँ पे चक्रा यूआई भी ऐड हो जाएगा। सो गाइस अगर आपको ये फोल्डर स्ट्रक्चर नहीं समझ में आ रहा हो कि कैसे काम करता है, क्या काम करता है, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, तो आप वहाँ से देख सकते हो। ओके, तो एक काम करते हैं, अननेसेसरी कोड हटा देते हैं, हटाओ इसको भी, क्लीन कर देते हैं अपने फोल्डर को, एक मिनट लगेगा बस। लोगो भी नहीं चाहिए हमें, app dot C S S आप छोड़ सकते हो, index dot C S S नहीं चाहिए हमें। बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट करेंगे। अभी गिट पे भी ये कोड आपको गिट पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा, बट अभी के लिए गिट हटा देते हैं, ठीक है। गिट रिपोजिटरी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो आप देख सकते हो पैकेज लॉक डॉट जेसन में भी चक्रा यूआई आ चुका है एंड पैकेज डॉट जेसन में भी आप देखोगे farmer motion and Chakra UI emotion React सारे पैकेजेस ऐड हो चुके हैं, ठीक है।
सो इंडेक्स डॉट जे एस में हमारा ऐप है, यहाँ से हम अपनी फाइल्स रिमूव कर देंगे जो अब रीड नहीं है जिसकी, राइट। एक बार ऐप देखते हैं, देखिए अभी भी एक एरर है, वो ऐप के अंदर है, लोगो नहीं चाहिए अब हमें, और अगर हम लोगो यहाँ पे इंपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो हम यूज़ भी नहीं करेंगे। रिपोर्ट वेब वाइटल्स, यहाँ से हमें फंक्शन हटाना होगा। ओके, तो अब ये काम कर रहा है एंड हम यहाँ से ये पूरा क्लीन कर देंगे। एक टैग तो हमें ऐड करना पड़ेगा, हेलो वर्ल्ड। ओके, सो आप देख सकते हो बिल्कुल ब्लैंक ऐप है। सो अब अपना ऐप करना, क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले ना आपको इस ऐप को Chakra UI के फ्रेगमेंट में या कंपोनेंट में ऐड करना होगा, जिससे हम इसके ऊपर dark mode and light mode enable कर सकें। तो उसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे Chakra UI को इंपोर्ट करना होगा। वो कैसे करेंगे? सो सबसे पहले हमें यहाँ पे ऐड करना है चक्रा प्रोवाइडर। आप गाइस इसकी डॉक्यूमेंटेशन में भी पढ़ सकते हैं, बट चलो अगर मैं बता रहा हूँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। इसको ऐप को इसके अंदर होल्ड कर देंगे पेरेंट की तरह, एंड हमें ऐड करना है Dark Mode वाला। तो Dark Mode वाला भी हम बाद में ऐड करते हैं गाइस, जब हम इसका यूआई बनाएंगे पूरा, ठीक है, डन है, ठीक है। तो आप देख सकते हो Chakra UI ने अपना बैकग्राउंड ऐड कर दिया इसके अंदर डार्कनेस वाला। तो आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हो by adding your own C S S. Okay, so यहाँ पे हमारा काम इतना ही था अभी के लिए। तो चलते हैं अपने ऐप के अंदर, क्योंकि हमें अपना पूरा यूआई क्रिएट करना है। सो गाइज यहाँ पे हम पहले लेंगे V stack. Okay, V stack मतलब वर्टिकल स्टैक, ओके, जिससे आपके सारे। So guys let's add box here first, एक बॉक्स ऐड करते हैं जिसमें होगी हमारी हेडिंग फर्स्ट। हेडिंग क्या होगी? React to do app. Application भी आप डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक एरर आ रहा है आइकन बटन का, आइकन बटन, ओके, हमें कुछ चीज़ें इंपोर्ट करनी होंगी, बॉक्स इंपोर्ट करना होगा यहाँ से, ठीक है। तो हमारा ऐप रन हो चुका है, रन हो रहा है। तो आप देख सकते हो React todo app, वो भी ऑटोमेटिक सेंटर में आ रहा है। इसके वी स्टैक का डिफॉल्ट होता है ऑटोमेटिक सेंटर, एंड पी मतलब पैडिंग। ओके, देन उसके बाद यहाँ पे हम दो कंपोनेंट क्रिएट करेंगे गाइस, कंपोनेंट बेस बनाएंगे इसको, जिसमें हम एक टू डू लिस्ट जो हमारी लिस्ट आएगी एंड एक हमारा इनपुट कंपोनेंट जिससे हम टू डू ऐड करेंगे। तो एक काम करते हैं, सबसे बेस्ट प्रैक्टिस क्या है, इस सोर्स के अंदर ना एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं कंपोनेंट्स नाम से, ठीक है। तो इसमें हम कंपोनेंट क्या क्या बनाएंगे, पहला add to do. So as per we know कि हमें अगर आप कोई भी कंपोनेंट क्रिएट करते हैं तो फर्स्ट लेटर उसका कैपिटल होता है, या केमिकल के, अ, कैमल केस आप बोल सकते हो, and to do list. Okay, ये दो हमने कंपोनेंट क्रिएट कर दिए। तो फर्स्ट हमें यहाँ पे React इंपोर्ट करना है, इंपोर्ट React, ठीक है, and then function add to do, okay, parenthesis. ये हमारा एक कंपोनेंट क्रिएट हो चुका है। अब इसको export default add to do, इसमें हम रिटर्न ऐड करेंगे। केवल टेस्ट करने के लिए अभी ऐड कर देते हैं हम। ये है React फ्रेगमेंट्स। गाइस अगर नहीं पता React फ्रेगमेंट्स क्या है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड है, तो आप देख सकते हो। यहाँ पे ऐड कर देंगे ऐड टू डू कंपोनेंट या add to do, add only add कर देते हैं। And same to do list, तो यहाँ पे भी जल्दी से एक React फर्स्ट इंपोर्ट कर लेते हैं, function to do list. And guys आप जितना कोड करोगे ना उतनी आपको प्रैक्टिस होगी, तो कोड करो साथ में, ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड यहाँ भी हम React फ्रेगमेंट ऐड कर देते हैं, ठीक है। आप चाहो ना तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये भी एक वे है, ठीक है। यहाँ हम ऐड करेंगे H one to do list, ठीक है। अब हमें इनको इंपोर्ट करना है अपने ऐप डॉट जे एस के अंदर, ठीक है। कैसे करेंगे, सबसे पहले आएगी हमारी लिस्ट, टू do list. शायद हमने इसको एक्सपोर्ट नहीं किया प्रॉपर, हाँ हमने एक्सपोर्ट ही नहीं किया प्रॉपर, क्या एक्सपोर्ट ही नहीं किया। Export default and to do list, okay. अब जब हम इसमें ऐड टू do list लिखेंगे ना तो ये ऑटोमेटिक आ जाएगा, राइट। एंड ऑटोमेटिक ऊपर आप देख सकते हो इंपोर्ट भी हो गया। एंड सेम हमें यहाँ पे ऐड करना है अपना टू डू, जहाँ से हम इनपुट बॉक्स है, आप ऊपर नीचे भी कर सकते हो, जस्ट योर कॉल। तो आप देख सकते हो हमारे दोनों कंपोनेंट यहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है। So we have created a functional components. So let's start add to do function, like कि हम कैसे एक input box and you know पूरा complete add button submit button बना सकते हैं एक फॉर्म की हेल्प से। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक बेसिक फॉर्म लेंगे, ओके, ऑन सबमिट, सबमिट पे ही हमें एक्शन करना है एंड एक फंक्शन बनाएंगे हैंडल सबमिट नाम से, ओके। अभी नहीं बनाइए, अभी जैसे पहले हम यूआई स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ हम यूज़ करेंगे horizontal stack, horizontal stack because हमें input box and button side by side रखने हैं। एंड यहाँ हम मार्जिन दे सकते हैं, margin top eight pixel, eight rem जो भी है इसकी वैल्यू आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। स्पेन टैग हम यहाँ पे यूज़ करेंगे इसको हम बाद में लगा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सो गाइज यहाँ पे हम पहले एक ऐड करेंगे इनपुट टैग। इनपुट टैग में हम वेरिएशन ऐड करेंगे फील्ड का। ओके, इनपुट टैग आप देख सकते हो कहाँ से इंपोर्ट हो रहा है, Chakra UI से, ठीक है। हम सारे कंपोनेंट यहाँ पर Chakra UI के यूज़ करने वाले हैं, तो नो टेंशन, ऐप काफ़ी अच्छा बनेगा, ज़्यादा कस्टमाइजेशन की नीड नहीं होगी। तो यहाँ पे हम प्लेस होल्डर ऐड कर सकते हैं, एग्जाम्पल के लिए स्टार्ट लर्निंग React. वैल्यू हम टैब अभी खाली छोड़ेंगे कि वैल्यू में क्या आएगा। एंड यहाँ पे हमें एक फंक्शन पास करना है ऑन चेंज के ऊपर, अभी इसको क्लोज कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे हमें ऐड करना है गाइज एक बटन, ठीक है। बटन में क्या है, type submit, so of course क्योंकि हमें सबमिट करना है। कलर स्कीम हम प्रोवाइड करेंगे एंड यहाँ पे इसका साइज दे देंगे, ऐड टू डू, या आप इसका नाम सबमिट भी दे सकते हो, ठीक है। अभी एरर करेगा, एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये क्या बोल रहा है, हैंडल सबमिट नॉट डिफाइंड, तो ये भी हटाना पड़ेगा अभी के लिए। ये एक काम करते हैं, इसको फंक्शन को बना देते हैं यहाँ पे, बहुत ईजी है, फंक्शन हैंडल सबमिट, ठीक है। तो अभी एरर नहीं दे रहा, तो इसको चेक कर लेते हैं। सो गाइज आप देख सकते हो हमने अभी तक बिल्कुल भी सी एस एस नहीं लिखी है एंड आपके पास एक इनपुट बॉक्स एंड एक बटन ऐड टू डू आ चुका है without adding any other classes. Default में आपको इतने अच्छे लिस्ट मिल, इतना अच्छा फॉर्म मिल रहा है एंड कंपोनेंट मिल रहा है। ओके, सो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं पहले, तारीफ बाद में करेंगे। <laughs> ओके, सो एक काम करते हैं, पहले इसको कंप्लीट करने से पहले ना एक बार लिस्ट और कंप्लीट कर लेते हैं, जिससे फिर हम फंक्शनिंग पे ज़्यादा ध्यान देंगे, डिज़ाइनिंग पे नहीं। ओके, तो ये हमारी टू डू लिस्ट है। तो यहाँ हमें लेना है वी स्टैक, ठीक है। एंड वी स्टैक में हम एक डिवाइडर ऐड करेंगे। ये सारे कंपोनेंट्स गाइज आपको मिल जाएंगे Chakra UI की ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो अभी आप कंफ्यूज मत होइएगा, जस्ट देखिए एंड देन इसको इम्प्लीमेंट कीजिएगा अपने कोड के अंदर। एंड कोई भी हेल्प चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पर मुझे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। ओके, बॉर्डर कलर हम देंगे यहाँ पे, ये ऑटोमेटिक जावास्क्रिप्ट जे एस एक्स के मोड में आ जाता है। रेडियस एल जी, एंड यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी, तो मैं वीडियो को फास्ट कर दे रहा हूँ। जहाँ पे हम पैडिंग दे रहे हैं फोर, विथ दे रहे हैं जिससे रिस्पॉन्सिव हो हंड्रेड परसेंट, मैक्स विथ जिससे ज़्यादा स्क्रीन साइज़ का स्टेबल रहे। यहाँ पर बेस एंड ये हम जे एस एक्स लिखना स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब जे एस एक्स के अंदर ही C S S. Okay, S M, S M के लिए क्या विथ रहेगी, नाइन्टी वी डब्ल्यू। ये सब रिस्पॉन्सिव के लिए हो रहा है बस, ठीक है। Sorry my bad. Okay, so it's complete. And align item stretch, ठीक है। तो ये हमारे वी स्टैक के लिए काफ़ी चेंजेस हो गए हैं। इसको मैं एक बार, यस ओके, कुछ इम्पैक्ट पड़ा अभी के लिए काफ़ी इम्पैक्ट पड़ गया इसके अंदर। एरर क्या आ रहा है हमारा, ओके यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो गई है, ठीक है, आप सही है। तो आप देख सकते हो ये हमारा एक बॉक्स आ गया वर्टिकल स्टैक का। ओके, अब इसके अं-, अंदर हम अपने एक सिंगल टास्क लिखेंगे अभी, एच, यहाँ पे हम लेंगे एच स्टैक बिकॉज हमें हॉरिजॉन्टल स्टैक चाहिए, इसमें हम डिलीट का बटन भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ऐड करेंगे टेक्स्ट। टेक्स्ट क्या होगा, this is a task. Okay, spacer mid में स्पेस देने के लिए। सो गाइज हम एक आइकन बटन लेंगे अगेन, तो यहाँ पे आपको आइकन देना पड़ेगा। तो आइकन हम इंपोर्ट करेंगे React आइकन से। बूटस्ट्रैप के हम आइकन यूज़ नहीं करेंगे, ना ही फॉन्ट एवसम के, हम React आइकन इंस्टॉल करेंगे डायरेक्ट, बिकॉज हम पूरा कोड React पर करने वाले हैं। तो देख सकते हैं ये इसकी लाइब्रेरी है। Okay, so for importing just just N P M install. So एक टर्मिनल लेना हमें separate and just enter. Okay, so icons install हो चुके हैं गाइज बहुत ही ईजीली। इसको बंद कर देते हैं। तो यहाँ पे हमें ऐड करना है अपना icon F A trash. Okay, and वो आप यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हो अगर कभी-कभी नहीं आता है तो। एफ ए ट्रैश कहाँ से, from React icons slash F A, ठीक है।
Is required is sorry is round, तो हम इसे कर देंगे ट्रू, एक बॉर्डर ऐड कर देगा ये इसके ऊपर। ऑन क्लिक, ऑन क्लिक पे हमें इसके एक फंक्शन देना, तो अभी के लिए इसे बंद कर देंगे। ओके, कंपाइल हो रहा है। Text is not defined, I think हमने टेक्स्ट इंपोर्ट नहीं किया है। कभी कभी गाइस विजुअल स्टूडियो कोड भी दिक्कत दे जाता है। <laughs> ठीक है, तो कंपाइल हो चुका है। तो एक बार देखते हैं अपने आप को क्या हो गया। ओके, सो आप देख सकते हैं हमारा टास्क का यूआई आ चुका है एंड एक डिलीट का बटन भी आ चुका है with the help of Chakra UI icon button and with the React icons. So guys ये लाइब्रेरी मैं सब लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एंड बट इंपॉर्टेंट है, आप इसको किसी भी अपनी application में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस हमारा यूआई ऑलमोस्ट क्रिएटेड है, जिसमें हमने एक हेडर ऐड कर लिया है, एक टास्क ऐड कर लिया है एंड टास्क को ऐड करने के लिए टू डू ऐड कर लिया है। तो चलिए let's start with functionality, how our app gonna function, कि हमारा ऐप कैसे फंक्शन करेगा। तो सबसे पहले हम फंक्शनलिटी लिखेंगे ऐड टू डू की। ओके, तो उसके लिए जाना पड़ेगा हमें ऐड टू डू में, जो हमने हैंडल सबमिट का फंक्शन बनाया था। तो गाइस सबसे पहले हैंडल सबमिट में हम क्या करेंगे, जिससे हमारा पेज रिफ्रेश ना हो, E dot prevent default, okay, and हमें यहाँ पे हैंडल सबमिट में ई पास करना होगा, ठीक है, जिससे हमें इवेंट मिल जाएगा इसका। ओके, तो यहाँ पे एक बार चला के देख लेते हैं इसको, काम कर रहा है नहीं कर रहा है। Console dot log submit. Okay, so let's start with console. ये रहा हमारा कंसोल, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हेलो सबमिट, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सबमिट आ चुका है, बिल्कुल हमारा फंक्शन काम कर रहा है, ठीक है। सो लाइक हमें इनपुट में अपना डेटा ऐड करने के लिए ना, इनपुट से डेटा लेने के लिए सबसे पहले एक useState hook use करना होगा, जिसके थ्रू हम डेटा इनपुट का एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम हुक बनाएंगे एक, जिसमें हम लिखेंगे task, okay, and set task, and इसमें हम यूज़ करेंगे useState hook का। एंड डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या रहेगी हमारी, नल या ब्लैंक आप कह सकते हो, ठीक है। तो अब इसको इनिशियलाइज करते हैं अपने इनपुट के अंदर, तो वो कैसे करेंगे, ऑन चेंज, क्योंकि हमें डेटा देना है ऑन चेंज के ऊपर, ठीक है। सो ऑन चेंज एंड यहाँ से हम पास करेंगे ई इवेंट अपना, okay, and fat arrow function जो हमने ई एस सिक्स में यूज़ किया है, set content, sorry set task, क्योंकि हमारे फंक्शन का नाम है सेट टास्क, ओके। एंड यहाँ पे हम पास करेंगे अपना E dot target dot value, क्योंकि हमें इसकी वैल्यू चाहिए, what is the value of this input, okay. So आप देख सकते हो हमारी वैल्यू इसमें ऐड हो रही है।
तो एक बार पहले इस वैल्यू को गेट करते हैं, ठीक है, कि कैसी वैल्यू हमारे पास आती है। ओके, तो हैंडल सबमिट पे हम यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग में अपना टास्क ऐड कर, शो करवा सकते हैं। Let's try that. सो यहाँ पे मैं ऐड करूँगा हेलो गाइस, तो एक बार कंसोल देख लेते हैं, ऐड टास्क। तो देख सकते हो हमारी इनपुट की वैल्यू आ रही है। अगर हम कुछ भी चेंज करते हैं यहाँ पे इनपुट में, hello subscribe this video, okay, तो वो भी मैसेज लिखा हुआ रहा है। मैसेज एंड फीलिंग दोनों है गाइस, सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। <laughs> ओके, सो हमारा इनपुट के अंदर वैल्यू आ रही है। अब हम काम करते हैं अपने सबमिट बटन पे। सबसे पहले हमें चेक करना अपना इनपुट, ठीक है। इनपुट बॉक्स अगर हमारा ब्लैंक है तो क्या मैसेज आएगा यहाँ पे पहले, जैसे कि मैंने आपको डेमो में दिखाया था। तो यहाँ पे देखते हैं अगर हमारा टास्क नल है, ये नल चेक करने के लिए है, ठीक है। तो यहाँ हम ऐड करेंगे एक अलर्ट, बट उससे पहले अभी हम यहाँ पे केवल एक डिफ़ॉल्ट अलर्ट दिखा देते हैं, add to do, okay, and यहाँ से इसे रिटर्न, जिससे ये आगे ना जाए। ओके, तो एक बार चेक करते हैं इसे, बिना इसके ऐड करेंगे, ऐड टू डू अलर्ट आ गया, बट मैसेज ऐड कर देंगे तब वो अलर्ट नहीं आएगा। Okay, so guys let's create a object for our to do, जहाँ पे हम एक यूनिक आईडी प्रोवाइड करेंगे एंड अपना टास्क प्रोवाइड करेंगे, जिससे आप उसको लोकल होस्ट में सेव करेंगे, जिससे ईजीली ऐप बंद होने के बाद भी हम जब उसे रीस्टार्ट करेंगे तो एक्सेस कर सकें। हम इसमें डेटाबेस का भी यूज़ कर सकते हैं। सो प्लीज़ कमेंट मी अगर हम इसमें MySQL या MongoDB का यूज़ कर सकते हैं, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको MongoDB से कनेक्ट करेंगे। Okay, so let's create a object const to do ID nano ID. Guys एक लाइब्रेरी मैंने इसमें इंपोर्ट करी है नैनो आईडी नाम से, ठीक है, जिससे आप एक अल्फा न्यूमेरिक की जनरेट कर सकते हैं। ओके, तो ये फंक्शन है, कॉमा एंड बॉडी में गाइज हमारा जाएगा टास्क, ओके, जो यहाँ पे हमने यूज़ किया है, ओके, इनपुट टास्क। देन उसके बाद हम एक फंक्शन बनाएंगे ऐड टू डू नाम से। वो फंक्शन हम बनाएंगे गाइस ग्लोबली, जिससे हम उसको कहीं भी एक्सेस कर सकें। ओके, एंड उसके बाद हम यहाँ पे एक फंक्शन यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ ऐड टू डू, एंड यहाँ पे हम पास करेंगे अपना object and then set content, क्योंकि हमें वो फील्ड भी ब्लैंक करनी है, ब्लैंक ओके आफ्टर दिस। सो आप देख सकते हो एक बहुत ही बेसिक फंक्शन हमने बेसिक कोड लिखा है, जिससे हमारा एक const create to do create हो रहा है एंड वो हमारे फंक्शन में पास होगा। अब वो फंक्शन कहाँ से आएगा, ऐड टू डू फन लिख देते हैं इसको, जिससे आपको समझने में ईजी हो। तो वो फंक्शन हम पास करेंगे एज अ प्रॉपर्टी। गाइज आपने सुना होगा कि how we can pass function as a props in the React JS, तो वो भी आज सीख लेते हैं कैसे करना है। तो ऐड टू डू हम कहाँ से पास कर रहे हैं, ऐप डॉट जे एस में। मैं इस फंक्शन को वैसे यहाँ भी क्रिएट कर सकता हूँ, not a big deal, but हम लोकल स्टोरेज को बार बार इंपोर्ट नहीं करेंगे, जो भी करेंगे अपने रूट या फिर मेन ऐप में करेंगे। ओके, तो यहाँ पे फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं, function add to do fun, okay, and इस फंक्शन को हमें पास करना है अपने ऐड टू डू के अंदर। ओके, तो हम यहाँ पे पास कर सकते हैं ऐड टू डू एंड यहाँ पे हमारा जाएगा फंक्शन। ओके, तो हम यहाँ पे इस वेरिएबल को भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, it's not a big deal. Okay, and यहाँ पे भी इसको कॉल करना पड़ेगा हमें as a property because we are defining as a property. Okay, तो आप देखिए सारे एरर चले गए क्योंकि यहाँ से हमने एक फंक्शन पास कर दिया ऐड टू डू का एंड यहाँ पे हमने इसको एज अ प्रॉपर्टी यूज़ करके कॉल कर लिया। तो एक बार प्रिंट करा के देखते हैं ये काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हमें ऐड करना है कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पे आएगा हमारा टू डू क्योंकि हम यहाँ से टू डू को पास कर रहे हैं टू डू। तो गाइज हमें एक ऑब्जेक्ट मिलना चाहिए जब भी हम इस फंक्शन को कॉल करते हैं या फिर हम यहाँ से ऐड करते हैं। Okay, so let's check it. ये हॉट रिलोड होता है तो इसका टेंशन मत लो कि मैं रिफ्रेश क्यों नहीं कर रहा हूँ। ओके, सो दिस इज, एक बार इसमें चले जाते हैं, this is my task add to do. So आप देख सकते हो हमारा ऑब्जेक्ट आ चुका है जिसमें हमारी एक अल्फा न्यूमेरिक की आ गई है एक और हमारा टास्क आ चुका है। ओके, अगर मैं इसको दोबारा प्रिंट कराता हूँ, आर टारगेट इज 25 के सब्सक्राइबर। तो आप देख सकते हो हमारा एक टास्क और आ चुका है। अभी मतलब दो टास्क नहीं आए, ये कंसोल दो बार प्रिंट हुआ है, ठीक है। सो सेम एंड एक अल्फा न्यूमेरिक की जनरेट हो गई है, तो यहाँ पे आपको की का टेंशन नहीं लेना है कि की हमारी कहीं डुप्लीकेट तो नहीं होगी। ओके, तो चलिए अब इस टास्क को ऐड करते हैं हम अपनी लोकल स्टोरेज के अंदर। ये हमारा टास्क अभी तो ग्लोबल, अभी तो केवल एक कंसोल में प्रिंट हो रहा है, बट हमें इसको ऐड करना है अपने लोकल स्टोरेज के अंदर, जो कि स्टोर होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, application एंड लोकल स्टोरेज। अभी हमारी लोकल स्टोरेज एम्प्टी है, आप देख सकते हो, केवल Chakra U I colour mode डाल के ये अभी समझाऊंगा कैसे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ऐड करना अपना टू डू, तो वो कैसे करेंगे, for adding a list of to dos let's start with useState hook, क्योंकि हम यहाँ पे अपनी लिस्ट की स्टेट चेंज करेंगे एंड उसमें नए टू डूज ऐड करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हमें सबसे पहले लिखना होगा to do, okay, to dos लिख सकते हो, सेट टू डूज, बिकॉज ये एक लिस्ट है, useState हम यूज़ कर इंपोर्ट करेंगे एंड इसके बाद ब्लैंक एरे। ओके, एंड यहाँ पे हमने यूज़ किया था स्ट्रिंग, ब्लैंक स्ट्रिंग, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे क्योंकि हमें एक लिस्ट चाहिए ब्लैंक, यहाँ पे एक लिस्ट चाहिए तो हम यहाँ पे ब्लैंक एरे यूज़ करेंगे। Okay, so in the add to do function क्योंकि हम यहाँ पे चेक ऑलरेडी कर चुके हैं, ब्लैंक तो नहीं है। यहाँ पे हम डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं अपने ऑब्जेक्ट को। तो कैसे करेंगे, सेट टू डूज की हेल्प से, सेट टू डूज। अब यहाँ पे हम गाइस यूज़ करेंगे स्प्रेड ऑपरेटर का। So what is the spread operator in JavaScript and E S six में इंट्रोड्यूस हुआ है। स्प्रेड ऑपरेटर से आप एक न्यू कॉपी क्रिएट कर देते हो एक एग्जिस्टिंग एरे की, इसकी शैलो कॉपी क्रिएट हो जाती है एंड आप उसमें एक नया एलिमेंट भी ऐड कर सकते हो बाय जस्ट एडिंग कॉमा। तो देखिए कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मैं पहले टू डूज जो एग्जिस्टिंग लिस्ट है वो यूज़ करूँगा, देन कॉमा लगा के यहाँ पे मैं पास कर सकता हूँ अपना नया टू डू. ओके, तो इसको हमें एक फंक्शन के अंदर रखना पड़ेगा क्योंकि useState के अंदर हम एक फंक्शन बनाते हैं सेट टू डूज का। ये हमारा वेरिएबल एंड ये हमारा फंक्शन। ओके, तो अब क्या होगा मैं एक बार और डिटेल में समझा देता हूँ। सबसे पहले सेट टू डूज का हम फंक्शन कॉल करेंगे जिससे useState से हम उसकी स्टेट चेंज करेंगे फर्स्ट। सेकंड, हम स्प्रेड ऑपरेटर से करंट एरे के अंदर, करंट एरे के अंदर अपना एक एलिमेंट ऐड करेंगे प्रीवियस एलिमेंट्स के साथ, राइट। और यही हमारा हेल्प करेगा डिलीट करने में। सो गाइज हमारा सेट टू डूज का फंक्शन रेडी है। अब इसके बाद यहाँ पे हम इसको टेस्ट करेंगे एक बार कि काम कर रहा है नहीं कर रहा है। हेलो ऐड टू डू। अच्छा, आपको एक चेंज और करना है यहाँ पे कि ऐड टू डू के अंदर यहाँ वैल्यू पास कर देनी है टास्क, जो भी हम useState में यूज़ करेंगे टास्क वेरिएबल को, वो टास्क हमें यहाँ पे इनिशियलाइज करना है। ओके, जिससे अगर हम सेट टास्क करेंगे ब्लैंक तो यहाँ पे ब्लैंक होना चाहिए, राइट। ओके, सो हमारा टू डू ऐड हो रहा है। एक बार हम इसको कंसोल करा लेते हैं, console dot log to dos complete list. Okay, तो एक बार देखते हैं इसको, hello add to do task two. Okay, तो हमारा टास्क आ रहा है यहाँ पे हेलो। ओके, एंड हमारा सेकंड टास्क गाइज इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि हम स्टेट चेंज करते हैं, तो स्टेट चेंज करने के बाद हमें एक सेकंड रुकना पड़ेगा एंड देन हमारा useState वर्क करेगा। ओके, अब useState पे आप कोई भी एक्शन परफॉर्म करवा सकते हैं कि जैसे ही वेरिएबल में चेंज होता है, राइट। तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग की जगह हम यूज़ करेंगे अपना लोकल स्टोरेज अपने टास्क को सेव करने के लिए। अभी क्या है, जो हमारा टास्क है वो सेव हो रहा है हमारा मेमोरी के अंदर, जबकि हमें सेव करना है इसको लोकल स्टोरेज में, जिससे अगर हम अपने ऐप को रीस्टार्ट करें तो वो दोबारा यूज़, आ, हम उस लिस्ट को दोबारा ले सकते। तो सेट टू डू फंक्शन हमारा add to do function ready है। इसके बाद हमें इस फंक्शन को सेव करना है अपने लोकल स्टोरेज के अंदर। वो कैसे करेंगे? सो गाइस, जैसे ही आप स्टेट चेंज करते हो ना, तो स्टेट चेंज करने के टाइम पे हम लोकल स्टोरेज में चेंज करने के लिए यूज़ करेंगे useEffect का। useEffect भी एक हुक है React के अंदर जब भी हम फंक्शनल कंपोनेंट यूज़ करते हैं सो उसके साथ हमें हुक्स मिलते हैं, useEffect, useState, use context hook, बहुत सारे हुक मिलते हैं गाइस। प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इसको सीख सकते हैं। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे सबसे पहले लोकल स्टोरेज, ये एक ग्लोबल वेरिएबल है। जब भी हम जावास्क्रिप्ट यूज़ करते हैं तो लोकल स्टोरेज वेरिएबल हमारा ग्लोबल मिलता है। एंड इसमें दो फंक्शन आते हैं guys, set item and get item. तो पहले हम सेट करेंगे अपने आइटम को, जो कि हमारा टू डू है, एंड आपको एक नाम देना पड़ेगा की का, जो कि हम देंगे टू डूज या todo list आप दे सकते हो, ठीक है। लिस्ट का एल कैपिटल कर दूँ। एंड देन इसके बाद JSON dot stringify. Guys JSON एक क्लास है या फिर आप ऑब्जेक्ट कह लो, तो उसके अंदर मेथड है स्ट्रिंगिफाई का, जिससे हम अपने ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हैं, राइट। टू डूज, सो हमारा वेरिएबल क्या है, टू डूज। हमें जितने भी टू डूज है हमको उसको ऐड करना है अपने लोकल स्टोरेज के अंदर, ओके। एंड देन उसके बाद हमें एक डिपेंडेंसी पास करनी है कि कब हमारा useEffect चलना चाहिए, जब भी हमें टू डूज़ के अंदर कोई अपडेट हो। जैसे ये हो रहा है सेट टू डू के अंदर, तो ये useState and useEffect का एक मिक्स कॉम्बिनेशन है जिससे आप अपने लोकल स्टोरेज में डेटा सेव कर सकते हो। यही काम आपको जब करना है जब आप ये लोकल स्टोरेज ना यूज़ करके अपना एपीआई यूज़ करोगे। Okay guys, let's test it. Already open था। ओके, सो कंसोल ओपन कर लेते हैं अपना application, local storage and to do's की लिस्ट अभी हमारे पास ब्लैंक है। टू डूज़ की, ये शायद मेरा पुराना प्रोजेक्ट है कोई, ठीक है। टू डूज़ की लिस्ट ब्लैंक है, तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगा टू डू वन। ओके, तो आप देख सकते हो विद आई, विद एरे की ज़ीरो हमारा टू डू वन आ चुका है, and with that alpha numeric की। अब मैं एक टू डू और ऐड करता हूँ, टू डू टू। ओके, तो आप देख सकते हो इंडेक्स वन पे हमारा नेक्स्ट टास्क आ चुका है। तो गाइस अगर हम इस पेज को रिफ्रेश करेंगे ना तो हमारे टू डूज डिलीट हो जाएंगे, क्योंकि हमने useEffect में अभी जो डिपेंडेंसी ऐड कर रखी है ना वो अभी ब्लैंक है, राइट। आप देख सकते हो ब्लैंक है। तो अब हमें यहाँ पे अपने लोकल स्टोरेज से टू डूज को सेव करना पड़ेगा, देन हम इसको अपनी लिस्ट में शो करेंगे। तो वो कैसे करना है, सबसे पहले हमें यहाँ पे फंक्शन क्रिएट करना होगा। Okay, fat arrow function without any method name, JSON dot parse, यहाँ पे हम यूज़ करेंगे local storage dot get item, and हमारी लिस्ट का नाम था todo list. कॉपी पेस्ट कर दो यहाँ पे जिससे कोई गलती ना हो, ठीक है। अगर ये एम्प्टी हो तो फिर हमारा एरे एम्प्टी जाए, तो ये और कंडीशन यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। या तो फर्स्ट हमारा वेरिएबल ट्रू होगा या हमारा सेकंड कंडीशन होगी, ठीक है। तो अगर हमारे पास गेट आइटम में ज़ीरो है तो ऑटोमेटिक ये एम्प्टी चल जाएगा। ओके, सो, हमारा ऐड टू डू हो चुका है, मेरी लिस्ट आ चुकी है and useEffect, because useEffect browser पे काम करता है जब हम ब्राउज़र को रिफ्रेश करते हैं या कोई स्टेट चेंज करते हैं। तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगा हेलो टू डू वन। ओके, तो लोकल स्टोरेज में टू डू लिस्ट में एक आ गया, तीन आ गए अब, है ना, क्योंकि हमने अपना useEffect को रिफ्रेश कर लिया है। अब देखो स्टिल आपके पास तीन ही मिलेंगे। अगर आप इस ल-, आ, इस फंक्शन को आप ऐड नहीं करोगे ना तो आपका ये एरे एम्प्टी हो जाएगा एंड आपको टू डूज में कुछ भी नहीं दिखेगा क्योंकि आप इसको कंसोल लॉग करा रहे हो, ठीक है। सो गाइस हमारा टू डू यहाँ पे लिस्ट में तो आ गया लोकल स्टोरेज में। तो चलिए अब हम अपडेट करते हैं अपने लिस्ट को, जो हमने यहाँ पे एक कंपोनेंट बनाया था टू डू लिस्ट नाम से, राइट। सो उसको करने के लिए अब हमें इस कंपोनेंट पे काम करना होगा। सो हम क्या कर सकते हैं, ऑफकोर्स सी बात है, यहाँ पे लोकल स्टोरेज में हमारे पास टू डू लिस्ट है टू डूज नाम से, तो हम ये पास करेंगे अपने कंपोनेंट के अंदर एज अ प्रॉपर्टी। ओके, तो आप यहाँ पे टू डूज करके एक, आ, प्रॉपर्टी बना सकते हो एंड यहाँ पे हम अपने टू डूज को पास कर देंगे। ओके, तो अगर मैं टू डू लिस्ट में जाता हूँ एंड यहाँ पे अपने प्रॉप्स में टू डूज लिख देता हूँ, टू डूज। ओके, आप वेरिएबल का नाम चेंज कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पे console dot log to dos, ये देख रहे हैं कि बस हमारी प्रॉपर्टी यहाँ पे आ रही है कि नहीं, लिस्ट ऑफ टू डूज, ठीक है। तो एक बार पेज को रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हो अगर मैं कंसोल में जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एक एरे आ चुका है, right, list of to dos नाम से, ठीक है, लिस्ट ऑफ टू डूज, ठीक है। तो इसको बंद कर देते हैं। सो, अभी तो हमारे पास टू डूज हैं, अगर हमारे पास टू डूज नहीं होंगे तो हम क्या शो करेंगे, नो टू डूज अवेलेबल। तो सबसे पहले हम नल चेक लगाएंगे इसमें। अगर टू डूज की लेंथ, अगर ये लिस्ट है तो हम लेंथ चेक कर रहे हैं, ठीक है। अगर लेंथ ज़ीरो है या फिर नल है तो यहाँ पे हम रिटर्न कर देंगे अपना एक कंपोनेंट बैज, ये भी हमारा Chakra UI के अंदर ही है, कलर स्कीम, ओके, एंड थोड़ा मार्जिन पैडिंग दे दो four, border radius L G, okay, and यहाँ पे हम ऐसे सिंपल पास कर सकते हैं नो टू डूज, ये नो टू डूज अवेलेबल है, जो भी आप लिखना चाहो, ओके, एंड यही आपका रिटर्न हो जाएगा एंड इस रिटर्न को कॉल नहीं करेगा, ओके।
अब उसके बाद आपको इस लिस्ट को, दिस इज़ द टास्क, इस लिस्ट को आपको फॉर लूप के अंदर या मैप के अंदर इटरेट करना है, आइटरेट करना है, जिससे आप अपने सारे टास्क को यहाँ पे विजुलाइज कर सको, देख सको, जो कि हमारे पास तीन टास्क यहाँ भी अवेलेबल, ठीक है। तो कैसे करेंगे उसको, हम यूज़ करेंगे यहाँ पे मैप फंक्शन का, dot map, okay, to do, and then उसके बाद fat arrow function. To do हमारा एक सिंगल आइटम है, ओके, यहाँ पे आप आइटम भी लिख सकते हो, यहाँ पे मैं टू डू लिख दूंगा, ओके, देन उसके बाद फंक्शन, ठीक है, एंड उसमें हमें ये अपना एलिमेंट रिटर्न करना है। गाइज ये सब हो रहा है with the help of J S X, जिसके अंदर हम जावास्क्रिप्ट एंड एच टी एम एल एक ही कंपोनेंट के अंदर या एक ही कोड के अंदर लिख सकते हैं बिना सेपरेट फाइल के। एक मिस हो गया यहाँ पे, आप चाहो तो सेमी कॉलन दे दो, बेटर प्रैक्टिस है, ठीक है। सो यहाँ पे हम एक बार तो पहले देख लेते हैं तीन हुए कि नहीं हुए, ओके। तो आप देख सकते हो क्योंकि इसकी लेंथ तीन है तो इसलिए तीन बार इटरेट हुआ है ये। अब यहाँ पे हमें पास करना है अपना टास्क का नेम, तो कैसे ऐड करेंगे, टू डू डॉट बॉडी, हमारे ऑब्जेक्ट में बॉडी नाम से था ये, ठीक है। तो आप देख सकते हो to do one, to do two, to do three, हमारे सारे टू डूस आ चुके हैं। अब एक बेस्ट प्रैक्टिस होती है इसके अंदर गाइस, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, वो कंसोल में एरर आ रहा होगा, वार्निंग आ रही होगी। हाँ, each child in a list should have a unique key property. ये आपको एरर आएगा जब भी आप मैप यूज़ करोगे, तो आपको एक की पास करनी पड़ेगी कि हम अपनी आईडी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे की equal to to do dot I D, okay, because ये यूनिक है। अब जो भी वेरिएबल, अब देखिए वो वार्निंग रिमूव हो जाएगी, एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ इस पेज को, ठीक है। तो आप देख सकते हो no error available, right, okay. तो हमारी लिस्ट भी आ चुकी है गाइस एंड हमारा टू डू भी ऐड हो चुका है। अब एक बार इसको टेस्ट करते हैं कि ये useState useEffect proper काम कर रहा है नहीं कर रहा है। मॉर्निंग एक्सरसाइज, ओके। तो गाइस आप देख सकते हो जैसे ही मैंने इसको ऐड किया ये ऑटोमेटिक हमारी लिस्ट में भी ऐड हो गया एंड लोकल स्टोरेज में भी ऐड हो गया। एक बार हम एप्लीकेशन चलते हैं तो आप देख सकते हो ये एरे हमारा एंड इसमें फोर टास्क है, right, okay. So guys at least ये हमारा एक ऐप कंप्लीट हो गया पूरा फंक्शनिंग के बिहाफ पे एंड थोड़ा बहुत डिज़ाइन के बिहाफ पे। अब हमारा लास्ट टास्क बचा है इसके अंदर, सेकंड लास्ट, डिलीट करने वाला, ओके। तो डिलीट के लिए भी हम एक फंक्शन बनाएंगे, वो भी हमारे एक ग्लोबल फंक्शन बनाएंगे। ये ऐड टू डू फंक्शन है, function delete to do, okay, delete to do हो गया। अब हम इसमें पास क्या करेंगे, जो हमें टू डू की आईडी डिलीट करनी है, टू डू डिलीट करना है उसकी आईडी। ओके, उस आईडी के हिसाब से हम इसमें फिल्टर कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक बार टेस्ट कर लेते हैं फंक्शन को, कंसोल डॉट लॉग, नहीं हमारे पास आईडी आ रही है नहीं आ रही है। तो ये फंक्शन हम पास करेंगे अपने टू do list के अंदर। ओके, ये हम पास कर रहे हैं फंक्शन एज अ प्रॉपर्टी, ये मैंने पहले ही बताया था ऐड टू डू के अंदर। ओके, तो गाइस प्रॉपर्टी, जे एस एक्स, ये सब क्या होता है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। ओके, तो हम यहाँ पे इसको डिलीट टू डू नाम से दे देंगे and delete to do. Okay, आप रख सकते हो वेरिएशन, जैसे मैंने यहाँ पे फन लिखा है, आप यहाँ पे फन लिख सकते हो। ओके, तो चलिए चलते हैं कंपोनेंट में। अब यहाँ पे हमारे पास दो प्रॉपर्टीज एक्सेस होंगी, first is to dos and second is delete to do function. Okay, अब वो कहाँ कॉल होगा, हमारे डिलीट बटन के ऊपर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे on click fat arrow function and delete to do, and हमें इसमें पास करना है अपनी टू डू की आईडी, राइट। ओके, तो एक बार ना इसको पहले प्रिंट करा देते हैं, जैसे हमने कंसोल लॉग कराया है, एक यहाँ पे ऐड कर देता हूँ मैं डिलीट आईडी, ठीक है। तो एक बार इसको रन करके देखते हैं। अब मैं यहाँ पे कंसोल पे जाऊँगा, जैसे मैं डिलीट पे क्लिक करूँगा, राइट, आप देख सकते हो इसकी आईडी आ गई, डिलीट आईडी, डिलीट आईडी। तो अब हमें इसको रिमूव करना है अपने लोकल स्टोरेज में से एंड अपनी लिस्ट बोथ दोनों में से एक साथ। तो वो कैसे करेंगे हम, आपको यहाँ पे एक ट्रिक यूज़ करनी है सिंपल। तो न्यू टू डूज, ठीक है, बाद में हम इसको सेट कर देंगे अपने useState के अंदर, to dos, current to dos dot filter, filter हम इसमें यूज़ करेंगे, जैसे वहाँ पे मैप यूज़ किया था, ये भी एक एरो को इटरेट करने के लिए है, to do fat arrow function, and then हम रिटर्न कर देंगे यहाँ से सारे टू डूज को, बट उस टू डू को ऐड नहीं करेंगे जिसकी आईडी हमने पास की है, मतलब जो आईडी हमने पास किया हम उस टू डू को रिटर्न नहीं करेंगे। तो ये फंक्शन क्या करेगा, ऑटोमेटिकली आपकी लिस्ट में से उस टू डू को रिमूव कर देगा और फिल्टर कर देगा एंड न्यू टू डू आपको रिटर्न कर देगा। उसके बाद क्या करना है हमें, बच्चा बच्चा जानता है, सेट टू डूज में जाके अपने न्यू टू डूज को सेट कर देंगे, जिससे क्या होगा, हमारी useState, जैसे ही हमारी स्टेट चेंज होगी हमारा useEffect भी चलेगा एंड ऑटोमेटिक वो वहाँ से रिमूव हो जाएगा। ओके, तो एक बार टेस्ट करें इसको, ठीक है। तो मैं डिलीट करता हूँ, तो देखो आप वो डिलीट हो गया, सेकंड भी डिलीट हो गया, मॉर्निंग एक्सरसाइज भी डिलीट हो गई, हेलो टू डू भी हो गया, एंड हमारे पास बैज आ गया नो टू डूज, जो कि हमने यहाँ पे ऐड किया था, नो टू डूज ये। सो गाइस हमारा एक लास्ट काम रह गया है कि जब भी हम ऐड टू डू करते हैं ना तो ये लिखा हुआ आता है। तो Chakra UI में हम सर्च करते हैं टोस्ट, ठीक है। तो आप यूज़ टोस्ट करके भी एक टोस्ट ऐड कर सकते हो, वो कि देखिए बहुत ही सिंपल, आप देख सकते हो ये आ गया लोडिंग वाला, आप इसको यूज़ कर सकते हो। बट हम यूज़ करेंगे एक फेलियर मैसेज, ओके। तो वो कैसे हम यूज़ करेंगे, ऐड टू डू में जाएंगे एंड यहाँ पे हमारा अलर्ट लिखा है ना, इसको रिमूव करेंगे, यहाँ पे हम ऐड करेंगे टोस्ट। टोस्ट कहाँ से आएगा अपना, चक्रा यूआई में से, ठीक है। ये आप देख सकते हो, ये यहाँ से टोस्ट नहीं, यूज़ टोस्ट, ओके, ये भी एक हुक है, तो इसको हम लेंगे एज अ टोस्ट यहाँ पे। तो हुक पहले बना लेते हैं कॉन्स्ट टोस्ट एंड यहाँ पे हम लेंगे यूज़ टोस्ट, ओके। तो टोस्ट हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। टोस्ट में अब हमें पास करनी है कुछ प्रॉपर्टीज़ कि हमारा टोस्ट का मैसेज क्या होगा, टाइटल, नो मैसेज या फिर नो टास्क, ठीक है। स्टेटस क्या होगा हमारा, एरर, ओके। एंड ड्यूरेशन हमारी क्या रहेगी, वन थाउजेंड सेकेंड आप दे दो, मतलब वन थाउजेंड सेकेंड नहीं, one thousand milli second. Is closable और इसको कर दो आप ट्रू। आप वार्निंग भी दिखा सकते हो और वो फॉल्स कर देंगे तो वो यूज़र क्लोज भी नहीं कर सकता उसे, ठीक है। सेमी कॉलन लगा दो, अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है, ठीक है। तो एक बार चेक करते हैं इसको, ऐड टू डू, तो आप देख सकते हो नो टास्क। वन थाउजेंड को ज़्यादा ही कम हो गया, टू थाउजेंड कर लेते हैं, पता भी नहीं चलिए ना। सो आप देख सकते हो नो टास्क दो सेकंड के लिए, एंड इसको हम क्लोज भी कर सकते हैं। सो गाइस कितना ईजी है चक्रा यूआई से ऐप क्रिएट करना, राइट। सो हमारा काम काफ़ी हो चुके हैं, अब केवल हमारा ये react todo app को डिज़ाइन करना रह गया है और एक यहाँ पे dark mode and white mode, like आप कह सकते हो लाइट मोड या Dark Mode ऐड करना रह गया है। तो पहले हम वो ऐड कर देते हैं जो हमने इनेबल किया था अपना चक्रा प्रोवाइडर यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करनी है क्योंकि हम अपने पूरे ऐप को Dark Mode या वाइट मोड में इनेबल करेंगे ना, तो सबसे पहले यहाँ पे हमें ऐड करना पड़ेगा कलर मोड स्क्रिप्ट। ये सब आप डॉक्यूमेंटेशन में पढ़ सकते हो चक्रा यूआई की। इनिशियल कलर मोड हम रख सकते हैं लाइट, ठीक है। तो ये हमारा ऐड हो गया ऐप के पास। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे हमें एक बटन बनाना है गाइस, इस हेडिंग के पीछे या ऊपर जहाँ भी आपको सही लगे, वो आप नेविगेशन में भी ऐड कर सकते हो, डिपेंड्स ऑन यू। तो यहाँ पे हमें ऐड करना आइकन बटन, आइकन होगा हमारा। अब आइकन हमारा डिपेंड करेगा, जैसे मैं एक ऐड करके दिखाता हूँ, एफ ए सन, ये इंपोर्ट हो गया हमारे आइकन से। इज राउंड, तो राउंड होना चाहिए क्या, ट्रू। एंड साइज, साइज हमारा आएगा एल जी। हमें इसको अलाइन करना है सेल्फ एंड वो होगा फ्लेक्स एंड में, बिकॉज हम बिल्कुल इस कॉर्नर में अपना आइकन चाहते हैं, राइट। अभी तो एरर आ रहा है। एंड हमें इसमें एक मेथड बनाएंगे चेंज करने के लिए। वैसे एक काम करते हैं, जैसे क्लोज करते हैं इसको, तो आप देख सकते हो ये हमारा एक क्या हमने आइकन यूज़ किया था, एफ ए सन का सन का आइकन आ गया, ठीक है।
इसको बॉक्स से बाहर लेके चलो यार, तब ये राइट, हाँ ये आप देख सकते हो यहाँ पे आ गया, क्योंकि हमने बॉक्स के अंदर ले लिया था, तो इसको बाहर लेना है। अब यहाँ पे हमें इस पर फंक्शन ऐड करना होगा एंड इसको चेंज करने के लिए एक आइकन भी ऐड करना होगा। सबसे पहले फंक्शन बनाते हैं इसका। सो फंक्शन क्या होगा, const colour mode, okay, and toggle colour mode, okay, use colour mode, ये भी एक हुक है, ठीक है, Chakra UI का, आप देख सकते हो कहाँ इंपोर्ट हुआ ये, यूज़ कलर मोड, ओके, ये इंपोर्ट हुआ है गाइस यहाँ से कलर मैच कॉन्टेक्स्ट टाइप से and directly from index dot J S जो हमने यहाँ पे डिफाइन कर दिया इसको, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे टोगल कलर मोड यूज़ करेंगे ऑन क्लिक, ओके। तो ऑन क्लिक हम फंक्शन पास कर देंगे अपना टोगल मोड, ओके। एक बार देखते हैं इसको, ओके। तो आप देख सकते हैं हमारा ये वर्क कर रहा है, लाइट डार्क, एक टास्क ऐड करके देख लेते हैं, टास्क वन, तो आप देख सकते हो ये लाइट में आ रहा है, अब ये डार्क में हो रहा है, राइट। कितना लाइक देखने में कितना अच्छा लग रहा है ये। तो अब यहाँ पे हमें इसका आइकन भी चेंज करना है। आइकन कैसे चेंज करेंगे, यहाँ हमें कंडीशन लगानी पड़ेगी, ओके। तो कलर मोड अगर equal to equal to light है, इसमें दो ही मोड है, लाइट एंड डार्क, है ना। लाइट है तब ये आएगा हमारा सन, बट अगर डार्क है तो हम यहाँ पे डाल देंगे इसको मून, राइट। आप कोई भी आइकन लगा सकते हो, वैसे ये ऑफिशियल आइकन ज़्यादा बढ़िया आइकन तो यही है। तो आप देख सकते हो अभी डिफ़ॉल्ट में Dark Mode आ रहा है, मैं इसको लाइट करूँगा तो light bulb, sorry light dark light dark, okay. तो एक ये टेक्स्ट को स्टाइल करने का जो मैंने आपको डेमो में दिखाया था वो टास्क है, वो आप करोगे Chakra UI की हेल्प से, ठीक है। एंड अगर कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझे कमेंट करोगे, एंड इस सोर्स कोड को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा लिंक। एंड आपको अगर कोई भी आप प्रोजेक्ट बनाते हो तो प्लीज़ आप मुझे डिस्कॉर्ड कम्युनिटी में पुश करना, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा एंड वो अपने नेक्स्ट वीडियो में उसको सुपर लाइक दूंगा, ओके। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड उससे पहले यार अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ना तो कर लेना, एंड इंस्टा पे भी फॉलो कर लेना, ठीक है। इसमें मैं क्विज वगैरह ऐड करता रहता हूँ, ठीक। एंड अगर React JS का जो मैं बता रहा था वीडियोस में कि React JS अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ी है तो आप इस वीडियो से स्टार्ट भी कर सकते हो, ओके। कंप्लीट लेक्चर आपको इसमें मिल जाएंगे। So guys thank you for watching the video, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय बाय। एलिमेंट ऑटोमेटिक बिना CSS के वर्टिकली अलाइंड हो जाएंगे।